Hello everyone, storyteller Shivani में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे Keki N Daruwala की poem death of a bird के बारे में। Keki N Daruwala एक इंडियन पोएट और इंग्लिश के शॉर्ट स्टोरी राइटर हैं। उन्हें उन्नीस सौ चौरासी में अपनी पोएट्री के कलेक्शन के लिए साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला। Present poem death of a bird में पोएट थीम ऑफ सिन को इलेबोरेट करते हैं कि नैरेटर और उसकी फीमेल पार्टनर किसी जंगल में गए और एक पक्षी को मार दिया, जिससे वो शापित हो गए और उनके साथ एक के बाद एक ट्रेजेडी होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। Under an overhang of crags fierce bird love. Overhang means छज्जा और क्रैग मीन्स कूटक या अ स्टीप रग्ड रॉक। तो ऊबड़ खाबड़ पत्थरों के छज्जे के नीचे एक्सट्रीम इंटेंसिटी के साथ दो बर्ड्स सेक्सुअल एक्ट में इंडल्ज थे। The monals mated, clawed and screamed. Monal पक्षी का एक टाइप है, तो मोनल्स के मेटिंग का मैनर फियर्स से और वायलेंट था। दोनों एक दूसरे को पंजों से मार रहे थे, चिल्ला रहे थे। The female brown and nondescript, the male was a king, a fire dream. मादा पक्षी भूरे रंग की और साधारण थी और मेल राजा था और एग्रेसिव और फियर्स था। My barrel spoke one word of lead, the bird came down, the king was dead और ऑलमोस्ट डाइंग। और शिकारी ने या उस आदमी ने गोली चला दी और एक पक्षी नीचे गिर पड़ा। वो मेल था, मर चुका था या मर ही रहा था। His eyes were glazed, the breast still throbbed. उसकी आंखें भाव शून्य हो गई थी, चमकदार थी और उसकी छाती अभी भी धक धक कर रही थी। We tucked him pulsing as he was in our rucksack. The female rose in terror crying. Rucksack यानी पीठ पर पहनने वाला एक झोला, और उन्होंने उस पक्षी को उठाकर जबकि वो जिंदा था उसे झोले में डाल दिया। टक मीन्स डालना या रखना। और मादा पक्षी बहुत डर गई थी और विलाप करने लगी, वहां से चली गई। With bird blood on our hands we walked, and as the skies broke into racks of mist, why did our footsteps drag? और हमारे हाथों पर चिड़िया का खून लगा था और ऐसे ही वे आगे बढ़े, लेकिन आसमान में धुंध छाने लगी और इसके साथ ही पता नहीं क्यों हमारे कदम भी मंदे पड़ गए, वे पैर घसीट कर चलने लगे। The cumulus piled on the crags, we smote the pony on its shanks to hurry him around a bend. Cumulus यानी मेघपुंज या बादल, स्मोट यानी मारना, पोनी यानी टट्टू, एक तरह का घोड़ा, और शैंक यानी टांग। तो अचानक से कूटक पर बादलों का ढेर लग गया और इसलिए उन्होंने घोड़े की टांग पर मारा ताकि वो थोड़ी फुर्ती से झुकाव की तरफ बढ़े। He swiveled and went down the flank of rock a thousand feet below to where the roaring river flowed. तो उस घोड़े ने अपना संतुलन खो दिया और घूमते हुए पत्थरों के बगल से हजार फीट नीचे जा गिरा, जहां गरजती हुई नदी बहती थी। His scream climbed up the gorge, a nightmare fang which ploughed my blistered dreams and sowed begging children. और उस घोड़े की चीख घाटी पे ऊपर तक आई। ये उनके लिए बहुत भयानक अनुभव था, जैसे विषैले दांत ने उनके छाले पड़ने वाले सपनों को जोता हो और उससे विनती करते हुए बच्चे पैदा हुए। यानी कि अब वो घोड़ा मर चुका है तो उन्हें पैदल ही सफ़र तय करना है। Depressed a bit we took the road, walking like ciphers disinterred from some forgotten code. और वे डिप्रेस्ड हो गए और सड़क का रास्ता लिया और वे साइफर्स यानी अनइम्पॉर्टेंट पर्सन्स की तरह जिन्हें किसी भूल चुकी संहिता से खोद कर निकाला हो, ऐसे भटक रहे थे। Dusk caught up with us and bears my terror gun spat at shades. और शाम ने उन दोनों को घेर लिया और नैरेटर अपनी बंदूक से परछाइयों पर बूंद की तरह प्रहार कर रहे थे। बट मिस्ड ईच टाइम, लेकिन हर बार उनका निशाना चूक जाता। When jackals howled, sniffing, ribs trembling, she asked if they were wolves. जब सियार हुआ हुआ करने लगे और सूंघने जैसी एक आवाज़ आने लगी तो पसलियां कांपते हुए नैरेटर की फीमेल कंपेनियन पूछती हैं कि क्या वे भेड़िए हैं। I simply held her hand in mine and walked on further to a cave hemmed in by pine. मैंने उसका हाथ अपने हाथों में लिया और आगे बढ़ा, जहां हमें पाइन यानी चीड़ के पेड़ों से घिरी एक गुफा मिल गई। We would have missed but for a growling Bhotia dog the raisin tappers left behind to guard their cans and beaded ichor pimpling like a spray of cysts. और हम शायद उस गुफा तक नहीं पहुंच पाते अगर भोटिया कुत्ता वहां गुर्राहट नहीं करता होता, जिसे रेजिन टैपर्स वहां छोड़ गए। रेजिन एक तरह का रस है जिसे पाइन ट्री के तने को छिलकर प्राप्त किया जाता है। तो वे अपने कैंस और बीडेड पीप की रखवाली करने के लिए, जिसमें रेजिन किसी कोस से होने वाली बौछार की तरह फुंसी के दाने के जैसे जमा हो रहा है, उसकी रखवाली के लिए इस कुत्ते को छोड़ गए थे।
Just yards off an escarpment wrote hieroglyphs on a scroll of mist. और ढलान से बस एक गज की दूरी पर धुंध में एक स्क्रॉल यानी सूची पत्र पर चित्रलिपि लिखी गई है। And as she crumpled with a chill, I lit fire of turf and peat and rubbed her clotted sides and feet. और जैसे ही वो ठंड से सिकुड़ने लगी, मैंने घास पास में आग लगाई और उसका जो हिस्सा जम गया था और उसके पैरों को रब किया। And found her waking in my hands like embers in a shadow net. और उसे अपने हाथों में जागता पाया जैसे अंधेरे के जाल में अंगार उठ रहे थे। In the wet lanes of her body we apprehensive met. और दोनों एक दूसरे के बहुत क्लोज आ गए, लेकिन वे अंदर से डरे हुए थे। And as we rose to the final kill, two electric saws meeting on a hill in the narrowing bones of a fractured tree. और जैसे ही वो आखिरी शिकार के लिए उठे, एक खंडित पेड़ की सकड़ी हड्डियों में एक पहाड़ी पर दो इलेक्ट्रिक आरी मिलती है। Each of us thought the other was free of the pony's scream and the monal's wings and the prowling bears in the firelight rim. और दोनों को ये लगता है कि वे घोड़े की चीख से, मोनल के पंखों से और प्राउलिंग बियर जिस पर नैरेटर ने बुलेट से वार किया था, इन सब सिंफुल एक्ट से वे फ्री हो गए हैं। Her head on my heartbeat, hair locked in my finger, she purred into sleep. उसका सर मेरी धड़कनों पर यानी चेस्ट पर, उसके बाल मेरी उंगलियों में लिपटे और वह सो गई। The night seemed to flower late with our dreams, for the moon came out just for an hour or two. रात भी लगता है हमारे सपनों के साथ अपने चरम की ओर अग्रसर थी, क्योंकि चांद भी सिर्फ एक या दो घंटे के लिए बाहर आया। And the monal wings came feathering down in a passion of dusky gold and blue. और मोनल के पंख डस्की गोल्ड और ब्लू के भाव में नीचे आए। And the wolves with mist went over the cliff. और धुंध के साथ ही भेड़िए भी वापस चट्टान पर चले गए। But for the wind we both would have dreamed the very same dream of quiescence and love. और वे दोनों शांति और प्यार के सपने देखते रहते अगर हवा बहनी शुरू नहीं होती।
But the wind was a thorn in flesh of the night and moaned aloud like a witch in the flue. लेकिन हवा रात के समय में डिस्टरबेंस ला रही थी, फ्लैश में कांटे जैसी थी, और हवा की इस तरह की तेज आवाज़ को किसी चुड़ैल की दर्द में पीड़ा से भरी आवाज़ से, कराहना से कंपेयर किया जा सकता है। I broke my gun in two across the back of an ash grey dawn. Narrator ने ऐश ग्रे रंग की सुबह की शुरुआत में अपनी बंदूक के दो टुकड़े कर दिए। A brown bird left the crags flying strongly and as its shadow crossed us. और जब वे दोनों वहाँ से जाने लगे तो एक भूरी रंग की चिड़िया कूटक से तेजी से उड़ते हुए आई और जैसे ही उसकी छाया ने इन दोनों लोगों को क्रॉस किया, it shrieked with fear and turned to stone dropped at our feet. तो वो डर से चिल्ला उठी और इनके पैरों के आगे गिर गई और मरने लगी। It's the queen monal, we are accursed. ये मादा मोनल है, हम शापित हो गए, नैरेटर की फीमेल कंपेनियन ने कहा। Just watch its eyes, for though the bird was near dead, its eyes flared terror like bits of dripping meat. जरा इसकी आंखें देखो, चूंकि चिड़िया मृत्यु के नज़दीक है, इसकी आंखों में डर ऐसे फैला हुआ है जैसे मांस से गिरते खून के छोटे-छोटे टुकड़े। और इस तरह से पोएम ख़त्म हो जाती है। आई होप आपको ये पोएम अच्छे से समझ आई होगी। Thank you.